सब्सक्राइब करें दर स्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं हेलो दोस्तों जै हिंद आपका अपने परिवार्दा स्पीड इस्टडी पर एक बार फिर से सौगत है और हम लोग जो है उसी क्रम में आज आगी चर्चा करेंगे जैसा कि आप जान रहे होंगे कि ये बैद जो है वो साम को चार बजे वाली बैद थी लेकिन हमने देखा कि बहुत सारे बच्चे सो जाते थे ये बताईए कि जब आप सोएंगे तो आपको जौब कैसे मिलेगी सोने से मिल रहेगी तो आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों हमारे साथ लगना पड़ेगा और जैसा कि आप जान रहे होंगे दोस्तों कि सितंबर लाश्ट तक स्कूल खुल जाएंगे सितंबर लाश तक स्कूल खुल जाएंगे अभी ये नोटिस आई है दोस्तों तो अगर ऐसा होता है अगर स्कूल खुल जाते हैं दोस्तों तो ये मार्के चलिएगा कि अक्टूबर में आपका एक्जाम होगा दोस्तों अक्टूबर में आपका एयर फोर्स का एक्जाम होगा और इसलिए दोस्तों आप लग जाईए और बिल्कुल भी सोना मना है दोस्तों मैंने कहा है कि सोना मना है अर्थात अगर आप सोना चाहते हैं दोस्तों तो दो बजे से तीन बजे तक दो बहर में दो बज़े से तीन बज़े तक आप एक गंटे सो लीजिए नहीं तो बैक्सिमान टाइम आप अपने पढ़ने में दीजिए दोस्तों और आज हम लोग उसी क्रम में अर्थाद जो साम को चार बज़े वाली बैस थी उसमें कल हमने दोस्तों कल का मतलब सनी वार को मैथ का प्रेक्टिस सेट दो हमने पूरा खतम कर दिया था दोस्तों और आज हम लोग उसी क्रम में आगे पहुचे हैं प्रेक्टिस सेट नंबर दो पर और प्रेक्टिस सेट नंबर दो का आज हम लोग डिसकस करेंगे इंगलिस हमने दोस्तों प्रेक्टिस सेट दो की मैथ डिसकस कर लिए है आज हम लोग प्रेक्टिस से दो की English डिसकस करेंगे दोस्तों तो हम लोगों का आज दोस्तों 11 दिन है आज हम लोगों का दोस्तों 11 दिन है हमने पिछली 10 क्लास ले चुका मतलब पिछला 10 क्लास हमने इसमें लिया है प्रेक्टिस बैच में दोस्तों तो उस है कि पंदरा वच्चे कम से कम लाइब जरूर रही दोस्तों क्योंकि अब अब आपके पास समय नहीं है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों कि जो आप लोग मैध के लिए परिशान हो रहेए थे 17 गुरूप एक्स वाले जो परिशान हो रहे हैं उन भी अपरशान होने की जरूरत नहीं है मैं पूरा एक एक chapter आपको करा दूँगा दोस्तों जैसा कि मैं ने कहा तो आप channel को subscribe करिए दोस्तों आपको notification मिलेगी channel को subscribe करिए वहाँ पर घंटी वाली बटन होगी उसको दबाइए जब आप उसको दबादेंगे दोस्तों तो जितना हुआ के आहिए हम लोग शुरू करते हैं दोस्तों प्रैक्टिस स्टेट दो का पहला कॉष्यन इंगलीस का तो दोस्तो मैंने कहा कि सबसे पहला आपका python आता है और pythonज में एक से लेकर के चार2 या एक से लेकर के 3 तक कुष्यर रहते हैं दोस्तों. पायसेज में आप जिसमें से इस मतलब मडल से दो का जो पैसेज है वो कराया जाएगा दोस्तों तो आज हम लोग उसके आगे पढ़ेंगे अर्थात देख रहा हूं दोस्तों इसमें एक से ले करके तीन टकर था तीन कुश्चन आपके पैसेज के हैं और चौते कुश्चन से चार कुश्चन आ दोस्तों सब लोग जय हिंद लिखे दोस्तों एक बार जल्दी से सब लोग जय हिंद लिखे और कमेंट में आजाए दोस्तों एक बार जल्दी से आप लोग सेयर कर दीजे दोस्तों एक बार जल्दी से आप लोग सेयर कर दीजे तो हम लोग चर्चा कर रहे हैं दोस्तों क् question number 5 से and question number 5 आपकी स्क्रीन पर लिखा हो क्या कह रहा दिखिए इस पार्ट अमिस स्पेल्ट वर्ट मतलब दोस्तों चार वर्ड आन्स रिखा है एक मिरइकुलस दिया गया है एक इनकरिज्मेंट लिखा है और एक explanations expectations दिया गया है दोस्तों तो देखिए पहला वर्ड आपका लिखा है दोस्तों miraculous पहला वर्ड लिखा है दोस्तों miraculous और दोस्तों miraculous आपका एकदम सही लिखा हुआ है और इसका अर्थ होता है दोस्तों चमतकार पूर्ड जी हां दोस्तों पहला आपका जो लिखा हुआ है दोस्तों मिरा एकुलस मिरा एकुलस का मतलब होता है चमतकार पूर्ड दोस्तों मिरा अगर मिर की बात की जाए देखिए मिरा मतलब क्या होता है दोस्तों सीसा और सीसे में होता क्या है दोस्तों चमतकार हो इमेजिनरी तो इमेजिनरी का मतलब होता है दोस्तों काल्पनिक इमेजिनरी का मतलब होता है दोस्तों काल्पनिक या फिर कल्पना करना इमेजिन करना इमेजिन का मतलब होता है दोस्तों कल्पना और इमेजिनरी मतलब कल्पना पूर्ण या काल्पनिक होता है दोस्तों वहीं अगर हम अगले वर्ड की बात करें दोस्तों देखिए इनकरेजमेंट लिखा है दोस्तों इनकरेजमेंट इन सी ओ यू आर एजी यंटी इनकरेजमेंट मतलब होता है दोस्तों encouragement का मतलब होता है दोस्तों encouragement का मतलब होता है दोस्तों प्रेरणा देना या फिर encourage करना उत्सा भरना तो दोस्तों इसमें spelling देखिए गलत है encouragement की E-N-C-O-R-A-G-E-M-E-N-T अर्थात encouragement की spelling गलत है कि मैं हमसे पूछ रहा था की सही वर्ड क्या baik मिसस्पेट किस में है दोस्तों तो मिससे मीacular सी में होगा पर मिसस्पेट करना सी में होगा इंकरजमेंट में होगा और चाओथा ज़न लिखा है expectation expectation और निखा है अगर कल की आप महामायराथर क्लास देखें होंगे दोस्तों तो ये बताइए कि ये मिरे कुलस क्या चीज है नाउन है एड्यक्टिव है वर्ब है एडवर्ब है क्या चीज है दोस्तों अगर आप बता देंगे दोस्तों तो मैं जानूंगा कि कल वाली क्लास आपको समझ में आई दोस्तों अगर आप नहीं देखे हों कल वाली क्लास उसको देख लिजे के दोस्तों उसमें हमने बताया था कि adjective कैसे पहचानेंगे वर्ब कैसे पहचानेंगे नाउन कैसे पहचानेंगे यह बदलने के लिए आता है कैसे आता है अभी आपको word के अंत में किसी word के अंत में दोस्तों अगर आपको O U YAS मिल जाए दोस्तों तो वो आपका adjective होता है अर्थात चमतकार पूर्ण या फिर मिरेकुलस या आपका क्या है दोस्तों यह adjective है उसी तरह दोस्तों हमने बताया था कि T I O YAN अगर किसी word के अंत में T I O Y N मिल जाये दोस्तों तो उसका मतलब होता है कि ये आपका noun है जी हां दोस्तों तो अर्थात अगर दोस्तों T I O Y N Y S I O Y N Y M E N T E E R O R अगर ये सब word मिल जाये किसी सब्द के अंत में तो दोस्तों वो noun होता है आपका कल मैनी ये चीज बताई थी मैरातन क्लास में तो अगर आप नहीं देखें दोस्तों तो उसको जरूर देख लिजेगा तो चलिए चलते हैं दूसरे कुश्चन पर दोस्तों अर्थात इसमें क्या होगा दोस्तों इसमें C होगा अर्थात encouragement की spelling गलत है इसको आप लिख लिजे दोस्तों इसको आप लिख लिजे जो PDF मिलेगी उसमें इसका अर्थ नहीं दिया गया रहेगा तिसलिए इसको आप दोस्तों लिख लिजे आगे चलते हैं आगे चलते हैं दोस्तों क्या कह रहा है देखिएगा question number 6 दोस्तों question number 6 क्या कह रहा है आपकी screen पर लगा है feminine of priest priest का दोस्तों इस्तरी link क्या होगा हाँ दोस्तों priest का इस्तरी link क्या होगा दोस्तों तो हमने दोस्तों कल बताया था हमने दोस्तों कल बताया था कि इसमें suffix में दोस्तों कि जो suffix होता है दोस्तों वो gender change कर सकता है जो suffix होता है वो tense change कर सकता है जो suffix होता है वो degree change कर सकता है जो suffix होता है वो noun बदल सकता है जो suffix होता है वो adjective बदल सकता है जो नहीं सफिक्स होता है वो वर्ब बदल सकता है तो मैंने यह सब चीज दोस्तों आपको बताई थी अर्थात यहाँ पर देख रहे हैं प्रिष्ट और इसको इस्त्री लिंग बनाना है दोस्तों क्या जोड़ेंगे बताईए इसमें दोस्तों इस्तरी लिंग बनाने के लिए EWS जोड़ेंगे अर्थात दोस्तों यह हो जाएगा प्रिष्टेस और प्रिष्टेस का मतलब होता है देखिए प्रिष्ट से बना है दोस्तों प्रिष्टेस और वहीं अगर हम बात करें दोस्तों जयिसे अगर कहीं दिया जाए इसे में अगर दूस्तों मतलब क्या होता है आप बताईएगा कि priestess का मतलब क्या होता है अभी मत बताईए अभी मत बताईए दोस्तों जब वीडियो खतम हो जाए तो offline कमेंट कीजेगा कि priestess का मतलब क्या होता है दोस्तों तो देख रहे हैं दोस्तों पहला लिखा है priest, दूसरा लिखा है priestess, तीसरा लिखा है monk, चौथा लिखा है eve तो हमने कहा दोस्तों कि priest का जो मतलब he totally bund हुआ हो तो वह क्या हो जाएगा priestess हो जाएगा अर्थात option number 2 आपका सही है occasion number two आपका सही है दोस्तों, आगी चलते हैं, आगी चलते है, सातवी number पर चलते हैं और देखिए सातवा number क्या Bene लिखा हुआ है QUE plural US CHIN 1 मतलब मुर्गी और मुर्गी की बहवचन MPży क बहवचन क्या होगा दोस्तों तो इस में कुछ नहीं करना है दोस्तों हिन का बवोचन क्या हो जाएगो दोस्तों यह ची यह यह लग जाएगा अर्थात हिंस हो जाएगा किसी को कहीं भी समस्या हो दोस्तों किसी को कहीं किरिए मैं देख रहा हूं अगर समझ में आ रहा हूं इक बार दोस्तू अगर मज़ा आ रही हो Explanation अच्छा लग रहा हुए दोस्तों मैंने एक एक explainator कर रहा हूँ क्छार राप्षं दिये हैं तो चार की आपसन का एमetzen और बताता हूं तो रहा है कि adjective iF drama जी हाँ दोस्तो ड्रामा का मतलब होता है तो जोस्तो नातक दॉस्तो नातक यह आपका noun है और इसको adjective बनाना है हिसको अ जीकिप बनाना है तो adjective कैसे बनेगा दोस्तों तो कर वाली अगर सफिक्स वाली क्लास देखिए हूंगे दोस्तों तो आपको समझ में आ रहा होगा कि drama है अब इसमें चार आप्शन दिया है एक डिया है divert की connection हमिस्तिक मतलब होता है दोस्तों देखिए domestic का मतलब होता है आवास वहीं दोस्तों दूसरा लिखा हुआ है ड्रम का मतलब दोस्तों बजाने वाला ड्रम है ड्रेमेटिक जी हां दोस्तों ड्रमेटिक अर्था ड्रामा ड्रामा प्लस्टिक तो दोस्तों ड्रमेटिक हो जाएगा अर्थात ड्रमेटिक और ड्रमेटिक का मतलब होता है दोस्तों ड्रामा करने वाला जी हां दोस्तों ड्रा का adjective हो जाएगा अर्थाद drama का adjective क्या हो जाएगा दोस्तों वह सभी आपका adjective बन जाता है जैसे अगर वाइट लिखा है दोस्तों तो फाई तो मतलब सफेद लेकिन अगर उसी में EWS जोड़ दीजिए तो वाइट अफेड जैसा ब्लैक इस सफेद जैसा आई यस अगर जुड़ जाये दोस्तों तो वही चीज है दोस्तों अर्थात अगर TIC जुड़ जा लाइक भी नहीं कि दोस्तों मैंने कहा दोस्तों केवल तीन दिन और वेट करूँगा दोस्तों तीन दिन केवल और वेट करूँगा अर्था चार तारिक तक चार अगस्त तक मैं और वेट करूँगा दोस्तों अगर आपका रिस्पांस ऐसा ही रहा तो क्लास बंद कर दी ज आई दोस्तों इसलिए आपका करता बेह दोस्तों की जादा से जादा लोग जूड़ें सेयर करें लाइक करें कमेंट करें सब चीज दोस्तों करते रहें जितनी चीज हो सकती हो आप से उतना करिए आप लोग तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं अर्थात नौवा कुशन क्य जो क्लीन्स मतलब गल्यों को अर्थात गल्यों को साफ रखने वाला हां दोस्तों गल्यों को साफ रखने वाला उसको क्या कहेंगे दोस्तों पहला लिखा हुआ है पहला लिखा हुआ है दोस्तों इस कवेंजर यह सी ए वी यह जी ए आर इस कवेंजर मतलब होता है दोस्तों कूडा उठाने वाला जी हां दोस्तों कूडा उठा यहां तो फूल वाली जौडू दूस्तों तीसरा निकार और भेलुसेगमें प्रूम और ब्रूम का मतलब होता है जूस्तों फूल वाली जाडू जिंस्तों प्रूल वाली जणू यह बताई दोस्तों तो कितने लोग फूल वाली जाडू देखें हैं दोस्तों फूल वाली जाडू में दोस्तों गुलाब के फूल नहीं लगे रहते फूल वाली जाडू का मतलब यह है दोस्तों कि वह जो जाडू बनती है ना वह नारियल के जूट से बनती है इसलिए उसको कहते हैं दोस्तों बाली जाडूं तो याद रखिएगा अर्थात कहे रहा है कि गलीओं को साφर रखनी वाला उसे क्या कहेंगी दोस्तु इसके वेंजर कहेंगे इसजी का मतलब होता है तो इस्टो कूडा उठानी वाला है या मैला उठानी वाला तो क्या हो जाया être दो तो इसका, one who cleans the streets, तो उसका हो जाएगा दोस्तों, स्क्वेंजर्ज स, अर्थात option number 1 आपका सही जवाब है, आगे चलते हैं, दोस्तों, आगे चलते हैं, दस्वें question पर, मजा आ रही एक नहीं दोस्तों, बताईए, मजा आ रही एक नहीं दोस्तों, बताईए, आप लोग ये कमेंट बताएए दोस्तों कमेंट करके कि क्या क्या दोस्तों मैं मेहनत करने में कोई कमी करता हूँ दोस्तों कमेंट करिए बताएए क्या हमारे पढ़ाने में कोई कमी है दोस्तों अगर कमी नहीं है तो फिर ऐसा क्यों है दोस्तों बताएए कि 8 लोग 10 लोग 12 लोग देखते हैं दोस्तों अगर कमी नहीं है दोस्तों तो आपको चाहिए कि आप सेयर करें हर जगा फेस्बूक ग्रूप पर सेयर करें वाटसेप पर सेयर करें अपने मित्रों से सेयर करें अपने स्कूल के दोस्तों से सेयर करें दोस्तों तो ये आपका करता बेबनता है दोस्तों सेयर करिए बोलिए कि सस्क्राइब करें और दोस्तों कमेंट करें लाइक करें तो दोस्तों आप अगर चाहेंगे दोस्तों तो आप जरूर करवा सकते हैं तो ऐसे कैसे काम चलेगा अगर मेरे पढ़ाने में कमी नहीं है दोस्तों तो सबसे पहले आप यह जाने है दोस्तों कि सेवर का मतलब होता क्या है तो देखिये नीतिम राठोर, हन्मान विशनेई, प्रमोच सर्मा, आकरिद भधवरिया, नितेश कुसवाह, नील परताब, अभी, भवानी राठोर, नीरश, अस्तोस, नितेश, संदीब, मैंने नाम ले लिया ग। दोस्तों, आदे लोगों का मैंने नाम ले लिया और ऐसे मैं बीच बीच दोस्तों किसी चीज को अलग करना या फिर प्रिथक करना उसे कहते है सेवर दोस्तों वहीं अगर हुँँ चलें इसके सेनोनिम में सेनोनिम का मतलब होता है दोस्तों समान आर्थी सब्द जी हां दोस्तों सेनोनिम का मतलब होता है दोस्तों समान आर्थी सब्द का मतलब होता है दोस्तों कि जो समान अर्थ रखते हूं समान अर्थ रखते हूं उसे समान आर्थी सब्द कहते हैं दोस्तों और सेव सेवर का मतलब समा अलग करना चलिए option में चलते हैं दोस्तों पहला option लिखा हुआ है irritate तो दोस्तों irritate करना किसी को irritate करना और irritate का मतलब होता है दोस्तों चिढ़ाना या उकसाना और वहीं दोसरा देखें दोस्तों अगला वर्ड लिखा हुआ है इनिस्टिगेट दोस्तों निस्टिगेट का मतलब होता है दोस्तों प्राराम्भ करना जी हाँ दोस्तों ठीक है मैं कमिट आप सबके देख रहा हूं दोस्तों क्या लिखा है अगला वर्ड दोस्तों इनिस्टी गेट और इनिस्टी गेट का मतलब होता है दोस्तों प्रारम करना या फिर दोस्तों भड़काना जी हाँ दोस्तों वहीं अगला वर्ड देखे दोस्तों अगला वर्ड देखे तो लिखा है बेक आफ और ब्रेक आफ का मतलब भी होता है दोस्तों अलग करना जी हाँ दोस्तों आपको बताओं में दोस्तों आप लोग अपने नोट्स में लिखते चलिएगा क्योंकि इसकी हिंदी आपको पीडियाप में नहीं मिलेगी इसलिए आप लोग इसको देखते रहे और देख रहे हैं एक बार सेर करिये तब आगे स्टार्ट करता हूं नहीं तो पढ़ाऊंगा नहीं बस पढ़ाऊंगा नहीं दोस्तों बंद कर दोंगा एक बारिक ना सेर करिये आगे चलते ही दोस्तों इक यार्मी कुश्यन पर इक यार्मी कुश्यन पर चलते हैं और ग्यार्मा कुश्यन क्या कह रहा है कह रहा है एंटोनीम आफ कोहरेंट जी हां दोस्तों एंटोरिम एंटोनीम आफ कोहरेंट और दोस्तों कोहरेंट का मतलब होता क्या है कोहरेंट का मतलब होता है दोस्तों सूसंगत जी हां दोस्तों सूसंगत कोहरेंट का मतलब होता है दो है दोस्तों कोहरेंट का मतलब होता है सुसंगत या फिर मिला हुआ तो चलिए दोस्तों इसका अपोजिट देखते हैं इसका अपोजिट देखते हैं दोस्तों इसका अपोजिट दोस्तों टेंस मतलब टेंस होता ही है डाइवर्जेंट हो जाएगा दोस्तों डाइवर्जेंट इसका आपोजीट जो हो जाएगा दोस्तों क्या चीज दोस्तों आपोजीट या फिर एढळनिम दोस्तों इसका एढ़निम एंटोनिम, adjective कैसे बनाएंगे, female कैसे बनाएंगे, उसके बाद हमने एक चीज और देखा दोस्तों, क्या देखा, miss spelt देखा दोस्तों, तो इतनी चीज हमने देखी दोस्तों, आगे चलते हैं, और आगे दोस्तों, बारवे question पर चलते हैं, और बारवे question आपका दोस्तों, narration है है जी हान दोस्तों बार्वा-कुश्छन आपका नारेशन है या फिर डेरेक्ट ऐन डेरेक्ट हैक यहां चेल ele elemento असे लिगार्य। है लिखा राम सेट टुमी क्लाउंट क्लाउंठ टूमी कर दोस्तों राम श्राब डोस्तों यारक की गार्थिक सब्सकर प्रस्ण आए कि यहां पर दोस्तों आपको आदेस जैसा लगे या फिर दोस्तों अब भाई यहां पर लिखा गो देर वहां जाओ एक ग्लास पानी लाओ खाना खाओ तो दोस्तों यहां पर पता नहीं चल रहा है कि वह आदमी हमको और दे रहा है या फिर वह आदमी हमसे पूछ रहा ह तो दोस्तो जब भी ऐसा वाक मिले अगर यहाँ पर जैसे होता कि the teacher said to student तो दोस्तो अध्यापक बच्चों को बच्चों से पूछेगा नहीं अध्यापक बच्चों को आदेश देगा वहीं पर दोस्तों अगर यहाँ पर होता कप्तान या कैप्टन होता और यहाँ पर दोस्तों आर्मी होता तो एक कैप्टन अपनी आर्मी को आर्मी से पूछता नहीं है दोस्तों आपने आर्मी को क्या करता है आदेश देता है तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा राम और दोस्तों said to को asked या फिर दोस्तों ordered जो कुछ भी आपके option में रहेगा दोस्तों option में अगर asked रहेगा तो इसको टिक करेंगे दोस्तों option में अगर ordered रहेगा इसको टिक करेंगे तो राम asked या ordered me और क्या कहा, to go there, जी हां दोस्तों, to go there, अगर दोस्तों इसमें problem हो, तो परिसान मत होएगा, आप playlist में जाएए दोस्तों, वहाँ पर लिखा है, वहाँ पर लिखा है दोस्तों, basic English grammar, जी हां दोस्तों, basic English grammar, वहाँ पर आप देख लिजे, या फिर आप डालिएगा, search box में डा जी हां दोस्तों डारेक्ट इंडारेक्ट वाई आरके वाई सर जी हां दोस्तों डारेक्ट इंडारेक्ट वाई आरके वाई सर और पूरा डारेक्ट इंडारेक्ट टिक्टम अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों तो चलिए आगे चलते हैं दोस्तों अग वाज गिविन एपिन तो दोस्तों हम यहां पर देख रहे हैं हम यहां पर देख रहे हैं दोस्तों कि यहां पर वाज है और यहां पर वर्व की थर्ड फार्म है दोस्तों अर्था दोस्तों यह पैसी वाइस में है यह पैसी वाइस में है दोस्तों और वाइस चेंज करना है औ यहीं आपका चेंज दवाइस है दोस्तों तो हम देख रहें दोस्तों जैसे कि देख रहा हूं कुछ बच्चे कह रहें कि सर कैसे पहचानेंगे कि 50 वाइस में है तो 50 20 वाला एक लेकर आऊँगा मैं मैं आथन कि उसमें आपका 25 वाइस पूरा एक दिन में कम्प्लीड करवा दूँगा लेकिन भी मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि 25 वाइस कैसे कैसे पहचानेंगे सुनिएगा इज आर आइम वाज वर इज आर आइम वाज वर है जवीन है बीन है बीन इनके सब के साथ दोस्तों इनके सब के साथ दोस्तों अगर वर्ब की थर्ड फार्म लिखी रहे इनके सब के साथ दोस्तों अगर वर्ब की थर्ड फार्म लिखी रहे तो जान लीजेगा दोस्तों कि ये पैसिव वाइस में है तो यहाँ पर देख रहा हो दोस्तों वाज है और वाज के साथ दोस्तों वर्ब की थर्ड फार्म लिखी है इसका मतलब ये sentence पैसिव वाइस में है अब चलिए option में अर्थात देखिए दोस्तों वाज लिखा हुआ है और वाज का जब हम active वाइस बनाएंगे दोस्तों तो हम वर्ब की second form लिखते हैं अर्थात दोस्तों option में option में हम सिर्फ एक चीज़ ढूढेंगे कि वर्ब की second form किस वाक में है तो दोस्तों चलते हैं पहला लिखा है अर्थात पहला गलत है दोस्तों दूसरा देख रहे हैं दोस्तों someone given अर्थात दोस्तों ये भी third form है छोड़ दीजी नहीं होगा आगे चलते हैं दोस्तों someone gave me a pen यहाँ पर दोस्तों देख रहे हैं second form है यहाँ दोस्तों अब टीन दोस्तों अगर चौटे पर चले दोस्तों तो चौटे में देख रहे हैं बाज लिखा है नहीं होगा इसका मतलब दूस्तों इसका टेशन जवाब क्या हो जाए गा तो तेरें एक two- conclusions जवाब हो दोस्तों एक बार जल्दी से जैहिंद लगना चाहिए दोस्तों कि हम लोग एक्जाम दोस्तों अगले महीने होना है याद रखिएगा हम यह टारगेट करेंगे दोस्तों कि हमको एक्जाम अगले महिने देना है दोस्तों तो इसलिए पढ़ते रहिए दोस्तों पढ़ते रहिए दिन रात एक कर दीजे दोस्तों और पूरी मेनत से पढ़िए दोस्तों इस बार जाब लेना है दोस्तों जितना जल्दी जाब पा जाएंगे दोस्तों उतना आराम रहेगा याद रखिएगा तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं कुश्यन 14 पर कुश्यन 14 पर चलते हैं दोस्तों और इसका क्या होगा आप लोग बताईे हाई-eN ա्राइ क्या होगा चवदा न? 14 कुश्यन? हाँ हाई-eN eres ये दौस्तो आई-पी है आपका आईटियाम फ्रेज है आपका हाई-END हाई-END ड्राइ दोस्तो हाई-END Russians का मतलब होता है किसी चीज को रिजेक्ट कर देना किसी चीज को नकार देना किसी चीज को खराब घोशित कर देना तो वही चीज होता है high and dry अर्था देख रहे होंगे दोस्तों तीसरा option लिखा हुआ है rejected जी हां दोस्तों तो high and dry का मतलब क्या होता है दोस्तों rejected होता है high and dry का मतलब rejected होता है जी हां दोस्तों किसी को कहीं समस्या हो दोस्तों बताईए किसी को कहीं भी समस्या हो दोस्तों बताईए आगे चलते हैं दोस्तों आगे चलते हैं लिखा हुआ है कि डारेक्शन 16 से 20 तक 16 से 20 तक आपका feeling the blanks है जी हां दोस्तों 16 से 20 तक आपका feeling the blanks है और feeling the blanks में आपको भरना है दोस्तों मैंने कहा था दोस्तों कि feeling the blanks आपका 4 या 5 नंबर का आता है दोस्तों तो देख रहे हैं 16 से 20 अर्था 4 question आपका feeling the blanks का है पहला question आपकी screen पर निखा है दोस्तो question number 16 आपकी screen पर निखा होगा कह रहा है कि I have been waiting I have been waiting I have been waiting मतलब मैं इंतजार कर रहा हूँ 5 o'clock मतलब 5 बजे से जी हां दोस्तो 5 बजे से मैं 5 बजे से इंतजार कर रहा हूँ दोस्तो और याद रखिएगा याद रखिएगा जब समय फिक्स हो दोस्तों क्या चीत जब समय फिक्स हो दोस्तों तो वहाँ पे सिंध का प्रियोग करते हैं और जब समय फिक्स ना हो दोस्तों तो वहाँ पर फार का प्रियोग करते हैं तो यहाँ पी दोस्तों समय फिक्स है कि 5 बजे से वेट कर रहा हूं अगर कह दिया जाए दोस्तों कि मैं जनवरी से वेट कर रहा हूँ तो ये भी समय फिक्स है दोस्तों कि जनवरी से वेट कर रहा हूँ अगर कही दिया जाए दोस्तों कि मैं दो बजे से वेट कर रहा हूं तो ये भी फिक्स है दोस्तों कि दो बजे से वेट कर रहा हूं अगर कही दिया जाए दोस्तों कि मैं सोमवार से वेट कर रहा हूं तो सोमवार से ये भी फिक्स है दोस्तों अर्थात जब आपका फिक्स सम मैं दिया गया रहे तो वहाँ पर सिल्स का प्रयोग करते हैं दोस्तों वहीं पर फार महीने से वेट कर रहे हूँ समय स्दोस्तों और कर वहां पर दोस्तों क्या होगा फार् हाब कपरियोग किया जाएंगा जैसे कोisters किषए यां जमें सीपैशन को सब्सक्राइब नमबर तीन आपका सही हो जायाग दो सबलोग दीटने लोग देख रहे हुआ है मैं धेखते दो अगला कुशिं क्या कह रहा है सत्रह हमा कुशन जी हाँ दोस्तों क्या कह रहा है गार कह रहा है कि ही विल कॉम ही विल कम वह आएगा और भीफोर तो गोश्तों याद राखी दोस्तोंwno धूरिया जो दोस्तों बिफोर लॉंग का मतलब होता है दोस्तों लंबे समय से तो दोस्तों देख रहा हूँ क्या देख रहा हूँ लिखा है कि ए बाइगा ब्सक्राइगा नहीं को नहीं होगा बीफोर लांग हो गलत आगा लंबे Nas niż our बहुत पहले आझाएगा है लंभे समय से दोस्तों या फिर इसका अधिव रूंप होता है सच्छ इए तो बहुत पहले तो दोस्तों वह लंबे समय से या फिर बहुत पहले आएगा अर्था जो सत्रा नंबर है दोस्तों सत्रा नंबर में जो आपका सही जवाब होगा सत्रा नंबर में जो आपका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों वह दो नंबर हो जाएगा 17 वे का दूसरा आपका चाहिए हो जाएगा वही आगे चलते हैं दोस्तों लिखा है नाइडर हीज सन नौर हीज पैरेड़ेंस दाट दॉप्लेम जी है दोस्तों मैंने कहा था क्या कहा था नाइडर दाट नौर आईदर दाट दाट और आइज सून आईज आइज डाट डाट इसके सब के साथ दोस्तों ना इसके सब के साथ नजदीक वाले सब्जेक्ट के अनुसार helping verb लिखी जाती है दोस्तों तो हम देख रहे हैं दोस्तों 18 नमर पे क्या देख रही है 18 नमर में देख रहे हैं दोस्तों neither his son ना तो उसका पुत्र nor his parents नहीं उसके पिटा या माता पिटा प्रेंट माता पिटा आगे दोस्तों ल रए मतलब दोस्तों ना तो लड़का और नहीं ऊचो करने आये तो दोस्तों अब्जेक्शन करने आए अर्थात आपका यहां पर क्या होगा दोस्तों हमने कहा दोस्तों यहां पर प्रिजेंट लिखा है प्रिजेंट लिखा है दोस्तों तो पैरेंट्स में दोस्तों यस लिखा है और हमने कहा दोस्तों कि नजदीक वाले सब्जेक्ट के अनुसार यहां आपका एक वचन है नहीं हो सकता अगला देख रहे हैं दोस्तों है लिखा है है आपका हो सकता है दोस्तों आर लिखा है आर भी आपका हो सकता है दोस्तों लेकिन दोस्तों आर होगा कि है भोगा तो इसके लिए देखिए दोस्तों है का मतलब होता है कोई घटना अगर घट च चुकी है दोस्तों तो वहां पर हैव का प्रयोग किया जाता है जैसे तुम बाजार जा चुके हो तुम खाना खा चुके हो तुम एक पुस्तक पढ़ चुके हो तो यहां पर दोस्तों है का प्रयोग होगा तो इसलिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा 19 का 19 का जो सही ओडाब होगा दोस्तों आपसे पर थो मोहन इस कोई डट डाट हाड़ वर्क तो दोस्तों एक वडाऊ लिचलीजे दोस्तों due missiles को यूजड दू का मतलब होता है आदी है जी हाँ दूस्तों यूजड तू का मतलब दोस्तों आधी है या फिर उसकी आदत है आदत का मतलब होता है यूजड टू दोस्तों तो यहां पर दोस्तों लिखा है मोहन इस क्वाइट हार्ड वर्क तो मोहन इस क्वाइट यूजड टू हार्ड वर्क मतलब मोहन कठिन परिश्रम करने का आदी है दोस्तों मोहन कठिन परिश्रम करने का आदी है तो यह आज का सिट हमारा दोस्तों अरथा सिट नमबर दो में इंगलिस हमने पूरा कम्प्लीट कर दिया एक चीज बचा है पैसेज और मैंने कहा दोस्तों कि पैसेज की आद को अलग से क्लास मिलेगी जैसा कि कल मैंने एक वीडियो, कल नहीं, आज सुबा ही सेंड किया था, आज सुबा ही मैंने एक वीडियो सेंड किया था आपके ग्रूप पर, पैसेज का वीडियो था, मैंने कहा था किसको सब लोग देख लीजीगा दोस्तों, और वहाँ पर कमेंट कर दीजीगा अपने मु तो ये थी आज की क्लास, एक बार जल्दी से जय हिंद करिए दोस्तों, तो फिर देखता हूँ कि कौन-कौन हमारे बच्चे प्रजेंट थे दोस्तों, एक बार जल्दी से जय हिंद करिए दोस्तों, फिर देखता हूँ कि कौन-कौन से बच्चे कमेंट थे, आपके देखिए नील आस्तिक सागर प्रमोत नितिन हनुमान रावनक ज्यान संदीप राजन अक्षिप किसन विकास राजेश नितिश ब्लैक अजगर संदीप नितेश आस्तोस आयूस नीरज विशाल सबका नाम हमने ले लिए दोस्तों सबका नाम हमने ले लिया कुछ बच्चे छूटे हैं जैहिंद जैभाराट जैँद जैए भाराट झाल झाल